ठीक है, और क्योंकि आपने बहुत अहम बात का जिक्र किया संयोजक को लेकर, क्योंकि अब लग रहा है शायद इंडिया गठबंधन को सारथी की जरूरत है। सौरभ, अब ये जरूरत महसूस होने लगी है और इसीलिए अब नीतीश कुमार का नाम अब सबसे आगे चल रहा है। खड़गे और Rahul Gandhi ने भी फोन पर बातचीत की है और सहमति बनाने की कोशिश की जा रही है उनके नाम पर, तो कहीं ना कहीं नीतीश का ये सपना पूरा होने जा रहा है। लेकिन खबर ये भी आ रही है सौरभ कि अब पार्टी में ये सुर भी उठने लगे हैं कि संयोजक के बजाय अगर PM पद का चेहरा उन्हें दिया जाता तो बेटर रहता।
जी बिल्कुल पूजा, जब इंडिया गठबंधन की पहली बैठक बिहार की राजधानी पटना में 23 जून को हुई थी, उसी समय से जदयू के जो भी नेता थे और कार्यकर्ता थे वो लगातार मीडिया के माध्यम से या पोस्टरों के माध्यम से लगातार अपनी मांग को इंडिया गठबंधन के सामने रख रहे थे। और उनकी मांग ये थी कि या तो नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जाए या फिर उन्हें प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया जाए। और उसके बाद लगातार चार बैठकें हुई, लेकिन नीतीश कुमार का जो सपना था या जदयू के नेता और कार्यकर्ताओं का जो सपना था वह आज तक पूरा नहीं हुआ। और उसके बाद खबर यह आने लगी कि नीतीश कुमार नाराज हो गए और जदयू के जो भी नेता और कार्यकर्ता थे वो नाराज हो गए। और उसके बाद नीतीश कुमार ने राष्ट्रीय अध्यक्ष अपनी पार्टी का बदला और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, दो दिन पहले की घटना है, अरुणाचल प्रदेश में बिना कोई आम सहमति के नीतीश कुमार ने अपने उम्मीदवार की भी घोषणा कर दी। तो निश्चित तौर पर यह तय माना जा रहा था कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन से नाराज चल रहे हैं। और कई बार नीतीश कुमार पब्लिक मंच से भी कहा था कि Congress का जितना ध्यान इंडिया गठबंधन पर होना चाहिए उतना ध्यान Congress का नहीं है। तो निश्चित रूप से यह Congress की एक पहल है, नीतीश कुमार की नाराजगी को दूर करने की एक कोशिश है। और उसी कोशिश के तहत सूत्रों की माने तो कल mallikarjunkharge और Rahul Gandhi ने खुद दोपहर बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की है और सॉरी फोन पर बात की है और उन्हें दो चीज की जानकारी दी गई। एक तो वर्चुअल जो मीटिंग होगी उसके बारे में उन्हें जानकारी दी गई और जो संयोजक उन्हें बनाया जाएगा उसके बारे में भी नीतीश कुमार को जानकारी दी गई है फिलहाल। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी ये है Congress के सामने कि नीतीश कुमार के संयोजक बनने को लेकर आम सहमति बनाना। निश्चित तौर पर Congress पहल कर रही है, सभी नेताओं से बातचीत कर रही है और कोशिश ये की जा रही है कि जब नीतीश कुमार के नाम का प्रस्ताव रखा जाए तो कहीं कोई विरोध ना हो, कोई भी विपक्षी पार्टी के नेता जो है उसका विरोध ना करे। लेकिन जदयू के अंदर अब महत्वाकांक्षा और ज्यादा बढ़ गई है। जदयू के जो नेता है, कल कैबिनेट के दो मंत्रियों ने ये कहा कि नीतीश कुमार को अब संयोजक क्यों बनाना है।
हम्म।
अगर आपको लगता है कि नीतीश कुमार एक बड़ा फेस है तो सीधा उनको प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बना दीजिए। तो निश्चित तौर पर राजनीति जो है वह तेज हो चुकी है। लेकिन अब ये देखना होगा कि कल जो वर्चुअल मीटिंग होती है, जब नीतीश कुमार के नाम का प्रस्ताव रखा जाएगा तो क्या आम सहमति से यह तय हो जाएगा कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के संयोजक होंगे या फिर उसमें भी किसी पार्टी या नेता के तरफ से कोई विरोध होगा। जी।
ठीक है, ठीक है, अब इसी पर चर्चा को आगे बढ़ा रही हूं मैं। सबसे पहले डॉक्टर राजू वाघमारे जी आपके पास ही आ रही हूं और पहला सवाल यही, थोड़ा साफ कीजिए।